जय हिंद। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे थर्मल पावर स्टेशन। आइए बिना देर किए स्टार्ट करते हैं। कहता है ए जनरेटिंग स्टेशन और a power station which convert heat energy of coal combustion into electrical energy is known as thermal power station और स्टीम पावर स्टेशन। समझ में आया? कह रहा है generating station, a power generating station which convert heat energy of coal combustion into electrical energy is known as thermal power station. माने थर्मल पावर स्टेशन क्या करता है, कोयला के जलने से जो हीट उत्पन्न होता है उस हीट एनर्जी को वह इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। किसमें? इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। तो ये तो डिफिनेशन हो गया कि वैसा जनरेटिंग स्टेशन, वैसा पावर जनरेटिंग स्टेशन जो कोयला के जलने से जो ऊष्मा ऊर्जा उत्पन्न होता है उसको विद्युत ऊर्जा में बदलता है, तो वैसे जनरेटिंग स्टेशन को ही हम थर्मल पावर स्टेशन बोलते हैं या स्टीम पावर प्लांट बोलते हैं या स्टीम पावर स्टेशन बोलते हैं। समझ में आया? तो हमने एक छोटा सा थर्मल पावर स्टेशन का, स्टीम पावर प्लांट का एक छोटा सा ब्लॉक डायग्राम बनाया गया, बनाए हैं। ये हालांकि कंप्लीट डायग्राम नहीं है, हम कंप्लीट डायग्राम भी बनाएंगे। अभी पावर स्टेशन में, थर्मल पावर स्टेशन में करीब करीब दस से ज़्यादा वीडियो बनेंगे, इसलिए अभी हड़बड़ाना नहीं है। जस्ट आप लोग को अभी इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ इससे कि इसमें इनिशियली होता क्या है। तो देखो, हमने एक छोटा सा डायग्राम बनाया है थर्मल पावर स्टेशन का। इसमें हमने एक बॉयलर दिखाया है, एक स्टीम टरबाइन दिखाया है, एक अल्टरनेटर दिखाया है। समझ में आया? तो लेकिन हम इस थर्मल पावर स्टेशन को बताने से पहले मैं आप सबको बताना चाहूँगा कि आखिर इलेक्ट्रिकल एनर्जी जनरेट कैसे होता है जनरेटर के द्वारा। तो देखो, आप लोग, आप लोग ने Faraday's law of electromagnetic induction पढ़ा होगा। देखो सुनो इधर पहले, मान लो ये कोई मैग्नेट है, ये क्या है, कोई मैग्नेट है। देखो इधर पहले, ये कोई मैग्नेट है, ये नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है। देखो मैं थर्ड सेमेस्टर का जो वीडियो है, जो बैच क्रिएट किए हैं, उसमें सारा बेसिक वीडियो डाल दिए हैं। आप लोगों को पता है, एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा, बहुत सारे विद्यार्थी को लगता होगा ना कि सर कैसा बोर्ड पर पढ़ाते हैं। देखो बोर्ड पर ध्यान मत दो कि इधर थोड़ा दिखता है, इधर दिखता है, तो इस पर आप ध्यान मत दीजिए। आप ध्यान दीजिए कि कितना बेहतर कॉन्सेप्ट मिलता है, आपका फोकस इस पर होना चाहिए। समझ में आया? हमारा ऑफलाइन क्लास में स्मार्ट बोर्ड भी लग गया है, बहुत जल्द ही लाइव क्लास भी हम ऑनलाइन वालों के लिए शुरू करूँगा, बहुत जल्द, क्योंकि जो ही सब बच्चे का एडमिशन हो जाएगा, सेट हो जाएंगे सारे बच्चे, तो मैं लाइव क्लास स्टार्ट कर दूंगा।
हाँ, ये मेरा अपना फ्लैट में हम बोर्ड रखे हुए हैं इस तरह, दीवार में लगाने के लिए कोई जगह नहीं है, इसलिए हमने स्टैंड पर पढ़ा रहे हैं, इसलिए आपको थोड़ा इधर दिखता होगा, इसलिए इधर दिखता होगा। देखो इधर पहले तो मान लो कि ये आपका क्या है, नॉर्थ पोल है, ये आपका साउथ पोल है, और ये देखो ये आपका क्या है, लोड लगा दिए हैं, लैंप हो सकता है, मोटर हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। इस कॉइल को हम क्या कर रहे हैं, घुमा रहे हैं। इस कॉइल को क्या कर रहे हैं, घुमा रहे हैं। तो जो ही ये कॉइल घूमेगा ना, जो ही ये कॉइल घूमेगा ना, तो जो फ्लक्स का डायरेक्शन होगा वो तो फ्लक्स का डायरेक्शन इधर होगा, फ्लक्स का डायरेक्शन आपका इधर होगा। तो जो ही इस कॉइल को हम प्राइम ओवर से घुमाएंगे तो ये कॉइल जो है ये फ्लक्स को कट करेगा। ये जो फ्लक्स नॉर्थ पोल से साउथ पोल की ओर जा रहा है, इस फ्लक्स को कट करेगा। तो फैराडे लॉ के अनुसार इस कॉइल में क्या होगा, ईएमएफ जनरेट होगा। फैराडे ने क्या कहा है, जब किसी कॉइल में फ्लक्स लिंक करता है, जब किसी कॉइल से फ्लक्स जुड़ता है, साथ ही कॉइल से जुड़ने वाली फ्लक्स की संख्या में चेंजिंग होता है, तब कॉइल और कंडक्टर में क्या होता है, ईएमएफ जनरेट होता है। ईएमएफ जनरेट होता है माने वोल्टेज जनरेट होता है, तो यही ना फैराडेज लॉ कहता है। तो उसी प्रकार देखो तो जब इस कॉइलवा को आप घुमाइएगा ना, ऐसे ऐसे घुमाइएगा ना, तो ये जो कॉइल है ना इस फ्लक्स को कट करेगा, और कट करेगा ना तो इसका मतलब है कि इस कंडक्टर में ईएमएफ जनरेट होगा। फैराडे लॉ के अनुसार वही ईएमएफ जनरेट हुआ है, उसी ईएमएफ के कारण हम यहाँ बल्ब जलाते हैं, पंखा चलाते हैं, मोटर चलाते हैं। समझ में आया? तो इसी तरह जनरेट होता है। हालांकि ये सब सारा चीज़ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन में मैं पढ़ा रखा है, उसका वीडियो, सारा वीडियो हमने आपके थर्ड सेमेस्टर ऑनलाइन बैच में डाल दिया है, आप जा कर के इसको देख सकते हैं बढ़िया से पूरा वीडियो। जो ही आप कोर्स परचेज करेंगे पूरा वीडियो आपको दिखना शुरू हो जाएगा। सब बेसिक वीडियो डाल दिए, किसी तरह का दिक्कत नहीं, चाहे सेमीकंडक्टर का हो चाहे बेसिक सर्किट नेटवर्क का हो, सब बेसिक वीडियो हमने ऑलरेडी डाल रखा है, आपको कोई कन्फ्यूजन की ज़रूरत नहीं है। फिर उसके बाद आपके सेमेस्टर का यूनिट वाइज यूनिट आपका चलता रहेगा। तो देखो आपने समझ गया कि ईएमएफ जनरेट कैसे होता है। तो आइए हम थोड़ा थर्मल पावर स्टेशन की भी चर्चा कर लें। हाँ, कैसे जनरेट होता है आपने देख लिया, समझ में आया। तो अब देखो होगा क्या कि थर्मल पावर स्टेशन क्या करता है, ये कोयला के जलने से जो ऊष्मा ऊर्जा उत्पन्न होता है ना, उस ऊष्मा ऊर्जा को वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है, इसलिए इसका नाम है थर्मल पावर स्टेशन और स्टीम पावर स्टेशन इसको कहते हैं। लेकिन क्या डायरेक्टली बदल देता है? नहीं, डायरेक्टली नहीं बदलता है। देखिए क्या होता है ना, सबसे पहले कोयला को जलने से देखो कोयला के जलने से आपका जो हीट एनर्जी डेवलप होता है ना, जो हीट प्रोड्यूस होता है ना, उस हीट का यूटिलाइज करके हम क्या बनाते हैं, वाटर को स्टीम में बदा कन्वर्ट करते हैं। वाटर को किस में कन्वर्ट करते हैं, स्टीम में बदलते हैं। किस में बदलते हैं, स्टीम में। और वो स्टीम में हम कहाँ बदलते हैं, बॉयलर में बदलते हैं। माने जो कोयला के जलने से, कोयला के कंबसन होने से जो हीट प्रोड्यूस होता है, उस हीट का यूटिलाइज करके हम बॉयलर में, बॉयलर में आपका क्या, बॉयलर एक डिवाइस है जहां हम क्या करते हैं, वाटर को स्टीम में कन्वर्ट करते हैं। तो जब हम कंप्लीट डायग्राम बनाएंगे ना, तो वहाँ सारे कंपोनेंट का हम आपको डिफिनेशन देंगे। तो हम क्या करते हैं, बॉयलर में क्या करते हैं, वाटर को स्टीम में कन्वर्ट करते हैं। कैसे कन्वर्ट करते हैं, इस हीट एनर्जी का यूटिलाइज करके यहाँ किस में, स्टीम में बदलते हैं, समझे। माने बॉयलर क्या है, स्टीम जनरेट करता है। माने बॉयलर क्या करता है, वाटर को स्टीम में बदल देता है। किसका यूटिलाइज करके, इस हीट एनर्जी का यूटिलाइज करके। उस स्टीम को हम कहाँ ले जाते हैं, टरबाइन में ले जाते हैं। कहाँ, टरबाइन में ले जाते हैं। अब ये टरबाइन क्या करता है, इस स्टीम एनर्जी को किस में बदल देता है, मैकेनिकल एनर्जी में बदल देता है। देखो थोड़ा सा देखो टरबाइन कैसे काम करता होगा। जैसे मान लो ना कि ये ब्लेड है, ये आपका क्या है, ब्लेड है, ये ब्लेड है मान लो। हाँ देखो इधर पहले ध्यान देना, थोड़ा सा समझ में सबको आएगा। देखो देखो इधर पहले, ये मान लो टरबाइन है जो घूमने के लिए फ्री है। तो देखो तो जब यहाँ स्टीम का फोर्स देंगे, जब यहाँ स्टीम का फोर्स देंगे, जब ये स्टीम लगाएंगे इधर तो क्या होगा, ये घूमना शुरू कर देगा। क्या कर देगा, घूमना। जब स्टीम को फोर्स करेंगे ना इधर तो क्या होगा, ये घूमना शुरू कर देगा। माने क्या होगा, इस स्टीम एनर्जी को टरबाइन किस में बदल दे रहा है, मैकेनिकल एनर्जी में। जब भी मैकेनिकल वर्ड आ जाए समझ जाना है रोटेशन, समझ जाना है मूवमेंट, समझ में आया? तो हाँ, तो क्या करता है ना कि ये जो स्टीम एनर्जी है वो टरबाइन के ब्लेड पर जो ही स्ट्राइक करता है, तो स्ट्राइक करेगा तो घूमना शुरू आ जाएगा। अभी ये यहाँ है, कुछ समय बाद ये यहाँ आ जाएगा, कुछ समय बाद ये यहाँ आ जाएगा, और कंटिन्यूअसली इसी तरह टरबाइन रोटेट करना शुरू कर देगा। और टरबाइन रोटेट करना शुरू कर दिया मतलब वो स्टीम के एनर्जी को किस में बदल दिया, मैकेनिकल एनर्जी में बदल दिया। अब मैकेनिकल एनर्जी में बदल दिया तो देखो तो भाई अभी हमने जस्ट बताया है कि ये कोई मैग्नेट है, ये कोई मैग्नेट है, नॉर्थ पोल है, ये कोई कॉयल है, समझ में आया, ये कोई कॉयल है, ये मान लो एलिमेंट्री हमने जनरेटर का फोटो बना दिया है, समझ में आया। आ, और ये नॉर्थ पोल है और ये साउथ पोल है। और ये देखो क्या होगा, ये हम कॉइल को घुमा रहे हैं, किससे घुमा रहे हैं, टरबाइन से घुमा रहे हैं। माने एक एलिमेंट्री जनरेटर है, जो ही ये घूमेगा ना तो और इसी के शाफ्ट पर से, इसी के शाफ्ट पर से हम इस जनरेटर को क्या कर दिए हैं, कपुल्ड कर दिए हैं। माने alternator it means AC generator को स्टीम टरबाइन के साथ हमने क्या कर दिया, कपल कर दिया है। कपल कर दिया माने जो ही इसको घुमाइएगा, माने जब ये घूमेगा ना तो इसका क्या होगा, अंदर में रोटर जो रहता है वो इसी प्रकार का रहता है, फील्ड सिस्टम, वो घूमेगा, क्या हो जाएगा, घूमेगा। तो देखो थोड़ा सा मैं और थोड़ा सा बनाने की कोशिश करता हूँ। ये मान लो अल्टरनेटर का है जिसके स्टेटर में बाइंडिंग है, स्टेटर उसको बोलते हैं जो स्टेशनरी रहता है, और ये आर्मेचर बाइंडिंग है। आर्मेचर बाइंडिंग उसको बोला जाता है जिसमें वर्किंग ईएमएफ इंड्यूस होता है। और ये जैसे मान लो ना, ये आपका रोटर है, ये क्या है, रोटर है, ये आपका रोटर है, समझ में आया, ये आपका रोटर है। ये मान लो फील्ड वाइंडिंग है, फील्ड वाइंडिंग उसको बोलते हैं जो वर्किंग फ्लक्स प्रोड्यूस करता है, वर्किंग मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करता है। तो देखो इसको जब घुमाइएगा ना, इसको जब घुमाइएगा और ये क्या है, रोटर जो है वो टरबाइन से आपका क्या होता है, कपल्ड होता है। जो ही टरबाइन घूमेगा तो ये रोटर घूमेगा, रोटर घूमेगा माने फील्ड सिस्टम घूमेगा, फील्ड सिस्टम घूमेगा मतलब फ्लक्स घूमेगा, फ्लक्स घूमेगा और वो फ्लक्स जो है आर्मेचर बाइंडिंग को कट करेगा, और जो ही आर्मेचर बाइंडिंग को कट करेगा फैराडे लॉ के अनुसार उसमें क्या होगा, ईएमएफ जनरेट होगा। समझ में आ रहा है, फैराडे लॉ के अनुसार उसमें ईएमएफ जनरेट होगा। किसमें जनरेट, क्या जनरेट होगा, ईएमएफ जनरेट होगा। तो उसी तरह देखो कैसे काम करता है। हीट एनर्जी, कोयला को जलाने से जो हीट एनर्जी प्रोड्यूस होता है उसका यूटिलाइज करके हम बॉयलर में वाटर को स्टीम में बदलते हैं, और ये स्टीम को हम कहाँ ले जाते हैं, टरबाइन में ले जाते हैं। और ये टरबाइन क्या करता है, उस स्टीम एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में बदल देता है, समझे। और इस मैकेनिकल एनर्जी का यूज करके हम अल्टरनेटर के, it means AC generator के रोटर को घुमाते हैं। जो ही रोटर को घुमाएंगे तो आपका इलेक्ट्रिकल एनर्जी प्रोड्यूस होना शुरू हो जाएगा। तो इसी तरह थर्मल पावर स्टेशन आपका काम करता है। तो आशा करता हूँ कि आप लोग को थर्मल पावर स्टेशन का बेसिक आइडिया आपको समझ में आ गया होगा। समझ में आया? तो ये थर्मल पावर स्टेशन का कंप्लीट वीडियो नहीं है, ये तो आपका इंट्रोडक्शन वीडियो है कि जस्ट थर्मल पावर स्टेशन कैसे काम करता है। मैं इसमें अभी 10 से ज़्यादा वीडियो बनेगा, समझे, और सब चीज़ बताएंगे आपको, ए टू जेड चीज़ बताएंगे, किसी तरह का कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा। आप इत्मीनान से पढ़ो, मेरे साथ मेहनत करो, थोड़ा बुक का सहारा लो, बुक पढ़ो, देखो तुम्हारा लेवल कहाँ चला जाता है।
तो आशा करता हूँ कि आप लोग को ये सारी वीडियो समझ में आ गया होगा। बहुत बहुत धन्यवाद।